fencing हर एक खेत के लिए बहुत ज़रूरी हो गई है, क्योंकि fencing हमारी बहुत सारी चीज़ों से हमारे खेत की प्रोटेक्शन करती है, जिसमें सबसे पहला है कि पड़ोसी का झगड़ा fencing लगने के बाद में खत्म हो जाता है। दूसरा बेनिफिट अगर मैं बताऊँ fencing का तो जानवरों से प्रोटेक्शन करती है। और तीसरा बेनिफिट जो है fencing का, आप बागवानी वगैरह जब करते हैं तो आपके पौधों के अंदर जो रेगुलर नुकसान होते हैं इंसानों के, जानवरों के, वो कंट्रोल हो जाते हैं। लेकिन fencing लगाते टाइम हमारे किसान साथी कंफ्यूज रहते हैं कि भाई एक एकड़ या फिर कितने एरिया में, एक बीघा में fencing लगाने का क्या खर्चा होता है। तो आज के वीडियो में हम आपको बताएँगे fencing का खर्चा आप कैसे निकाल सकते हैं और fencing कैसे कैसे लगाई जाती है, किस किस प्रकार की fencing आप लगा सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो घंटी का निशान है इसको जरूर दबा लें ताकि आने वाले हर वीडियो का आप लोगों को पता चल सके। तो खर्चा बताने से पहले सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना है कि आपको किस प्रकार की fencing करनी है। तो कुछ उसके लिए मैं आपको डिटेल्स बता देता हूँ। fencing जो है वो मुख्यतः जो खेतों में इस्तेमाल होती है वो दो ही तरीके की इस्तेमाल होती है, जो सबसे ज्यादा लेवल के ऊपर और कम मेंटेनेंस पे चलती है। सबसे पहले है चेन लिंक fencing, मतलब जाली वाली fencing, और जो दूसरा है वो है कटीले तार की fencing. तो कटीले तार की fencing वहां पे होती है जहां पे केवल बड़े जानवरों का नुकसान होता है, जैसे नील गाय और गाय। और जाली वगैरह की fencing वहां पे होती है जहां पे सुअर, कुत्ते और सारे कोई छोटे जंगली जो लोमड़ी वगैरह होती हैं ये नुकसान करते हैं, जहां पे छोटे जानवर भी नुकसान करें, जैसे सब्जी की खेती होगी या फिर हमारी कोई बागवानी की या स्ट्रॉबेरी वगैरह की ऐसी फसल होगी जिसमें छोटे जानवरों का नुकसान ज्यादा होता है, तो वहां पे आपको जाली वाली fencing लगानी चाहिए। तो अब हम बात करते हैं कि जो है जाली वाली fencing लगाने का एक एकड़ का कितना खर्चा आता है या प्रति रनिंग फीट का कितना खर्चा आता है और कटीले तार की fencing लगाने का कितना खर्चा आएगा। सबसे पहले आपको मापना है कि वो एंगल लगाने हैं या पत्थर लगाने हैं। अगर आपको लाइफ ज्यादा चाहिए तो आप एंगल के अंदर जाइए, मजबूती ज्यादा चाहिए तो एंगल के अंदर जाइए। एंगल आपको कौन सी लेनी है, बेसिकली लोहे की बजाय मैं रिकमेंड करूंगा कि आप जीआई कोटेड एंगल्स के अंदर जाएं। उसके बाद अगर मैं बात करूं जमीन से बाहर आप छह फीट के स्ट्रक्चर का हम आपको खर्चा निकालने का तरीका बताते हैं। छह फीट के अंदर अगर मैं पर्सनली रिकमेंड करूं तो टोटल आपको नौ फीट की या कम से कम साढ़े आठ फीट का जो एंगल है वो इस्तेमाल करना है। एंगल आपने किस साइज का सिलेक्ट किया है, मान लो हमने ढाई इंची एंगल सेलेक्ट किया, ढाई इंची एंगल का वेट बनता है लगभग जो है साढ़े तेरह से चौदह किलो नौ फीट के एंगल का। चौदह किलो हम मैक्सिमम साइड में मान के चलते हैं। और आप जीआई कोटेड एंगल का अगर नए एंगल का रेट लगाते हैं तो ये सौ एक सौ दस रुपए के आसपास जीएसटी मिला के चला जाता है। लेकिन अगर आप पुराने एंगल में जाएंगे, मैक्सिमम साइड में अगर आप अच्छी क्वालिटी का लेते हैं तो अस्सी रुपए आप मान लीजिए, तो चौदह अट्ठे एक सौ बारह, एक सौ बारह रुपए मतलब ग्यारह सौ बीस से साढ़े ग्यारह सौ रुपए के करीबन का आपको एक एंगल पड़ा। एंगल अगर आपने दस फीट पे लगाया तो आपका एक सौ बारह, एक सौ पंद्रह रुपए रनिंग फीट कॉस्ट बन गया अकेले एंगल का। और अगर आपने पंद्रह फीट पे लगाया तो लगभग ये सत्तर पचहत्तर रुपया रनिंग फीट के करीबन की कॉस्ट बन जाती है।
उसके बाद अगर मैं बात करूँ जाली की, जाली आपको किस कंपनी की लगानी है, कितना साइज़ रखना है, खाने का साइज़ कितना रखना है। मुर्गी पालन वगैरह जो हमारे भाई करते हैं, जो फ्री रेंज मुर्गी फार्म वगैरह करते हैं, उनको तीन बाई तीन का साइज़ रखना चाहिए। और जो खुले केवल खेती वगैरह नॉर्मल खेती करते हैं, उनको चार बाई चार के खाने की जाली लगानी चाहिए। अब इसके अंदर भी जो है क्वालिटी आती है बहुत सारी। आप लोकल जाली लगाते हैं या टाटा की जाली लगाते हैं। अगर किसी कंपनी में आप जाते हैं, थोड़ा सा कॉस्टली लगेगा, लेकिन आपको उसके अंदर लाइफ दो से तीन गुना मिलेगी। तो अगर मैं बात करूँ, ये हमारी चार फीट की है, छह फीट की जाली की अगर मैं बात करूँ तो ये साढ़े चार से पाँच हज़ार रुपए के करीबन का बंडल आता है। मैक्सिमम आप पाँच हज़ार की तरफ़ में अगर आप बंडल मानते हैं तो पाँच हज़ार रुपए का अगर एक बंडल है तो बंडल आता है पचास फीट की लेंथ का। तो लगभग सौ रुपए रनिंग फीट के करीबन जो है ये जाली की कॉस्ट हो गई टाटा की जाली की चार बाई चार के खाने में। ये केजी के अंदर अगर आप कंपनी मेड मटेरियल लेते हैं तो हर जगह से आपको किलो में नहीं मिलता है। टाटा की वेबसाइट है, उसके ऊपर भी आपको बंडल के हिसाब से इसके अंदर रेट मिल जाते हैं। बाकी जो बाहर से बना के बेचते हैं वहाँ से आपको किलो में भी मिल जाता है, जहाँ से आपको कॉस्ट इफ़ेक्टिव पड़े आप वहाँ से इसको खरीद सकते हैं। तो ये जो है जाली लगभग सौ रुपए रनिंग फीट में पड़ी, पंद्रह फीट पे हमने एंगल लगाया था तो लगभग पचहत्तर रुपया उसका हो गया, तो एक सौ पचहत्तर रुपए रनिंग फीट के करीबन हमारा छह फीट की जाली और एंगल का खर्चा हो गया। उसके बाद में आप ये प्लेन तार कितने डालते हैं, अब जैसे ही टाटा का ही तार डला हुआ है तो लगभग अगर मैं बात करूँ तो ढाई से तीन रुपए रनिंग फीट के करीबन की इस तार की कॉस्ट पड़ जाती है, जो सपोर्टिंग तार होता है। आप चार लगाते हैं तो बारह तेरह रुपए खर्चा इसका बढ़ जाता है, पाँच लगाते हैं तो पंद्रह रुपए खर्चा बढ़ जाता है, लगभग एक सौ नब्बे रुपए तक चला जाता है। उसके बाद में जमीन के अंदर गड्ढा करना लेबर कॉस्ट, लेबर कॉस्ट जो है वो क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करती है कि आप कितने स्किल्ड लोगों से क्यों लगवा रहे हो। ये पंद्रह रुपए से तीस पैंतीस रुपए तक जाती है कि आप लगवा कैसे रहे हो, डिस्टेंस क्या रख रहे हो। इसमें भी आप मैक्सिमम या आप मिड का अगर लेके चलते हैं पच्चीस रुपया रनिंग फिट कॉस्ट मान के चलिए मैक्सिमम साइड में अगर आप लेते हैं, जिसके अंदर गिट्टी लगाना मतलब रोड़ी कंक्रीट गड्ढा करना, रोड़ी कंक्रीट भरना, ये इंस्टॉल करना, जाली खिंचाई करना, एंगल को लेवलिंग करना, कॉर्नर पे सपोर्ट भरना, सब कुछ इंक्लूड होके आता है। तो हम जो है वो एक सौ नब्बे रुपए तक हम ऑलरेडी जा चुके थे सपोर्ट तार लगा के, और अगर हम इसको पच्चीस रुपया भी मान के चलते हैं तो ये कॉस्ट चली जाती है लगभग दो सौ पंद्रह रुपए रनिंग फिट के अंदर ये हमारा अभी तक पहुँच चुका है। उसके बाद में आती है इसके बांधने की बात कि इसको बांधा कैसे जाए। तो बांधने के भी बहुत सारे तरीके आते हैं, जिसमें बहुत सारे लोग जो तार से गुंडी मार के बाँध देते हैं। वायर बाइंडिंग में आपको सिर्फ वायर का खर्चा लगता है, तो वायर का खर्चा मैक्सिमम आप एक से दो रुपया रनिंग फिट का मान सकते हैं। लेकिन अगर आप उसी में नट बोल्ट पे पूरा स्ट्रक्चर लगवाते हैं, नट बोल्ट पे स्ट्रक्चर लगवाने का ये फायदा है कि तार से बांधेंगे तो सिर्फ दो या तीन जगह से बाँध पाएँगे, और जब भी कोई जानवर टक्कर मारेगा तो वहाँ पे आपका पॉइंट लोड आएगा। और अगर आप वही फुल फ्लैट पत्ती लगा के नट बोल्ट से अगर लगाते हैं तो पूरी जाली के ऊपर बराबर लोड आएगा और मजबूती आपको ज्यादा मिलेगी। लेकिन पत्ती वाला मॉडल जो है उसके अंदर पत्ती की कॉस्ट बढ़ जाती है, नट बोल्ट की कॉस्ट बढ़ जाती है और लगाने वाली लेबर भी है वो भी ज़्यादा चार्ज करते हैं। तो पत्ती वगैरह की भी अगर आप कॉस्ट लेके चलते हैं, पत्ती की और नट बोल्ट का इनका भी कॉस्ट लेके चलते हैं, तो 20 से 25 रुपए रनिंग फिट के करीबन इसका भी खर्चा जो है वो बढ़ जाता है, क्योंकि पत्ती भी जीआई की ही लगती है, क्योंकि रश तो आपका अगर लोहे के लेंगे तो उस पर भी आएगा, नट बोल्ट भी आपको जीआई के चाहिए। तो ये लगाने के बाद में आपका लगभग जो खर्चा है वो आ, हमारा आ, ये लगा लो 215 प्लस में 20 रुपये भी अगर हम इसका मान के चलते हैं तो 235 तक हमारा यही पहुंच गया। फिर एंगल को गाड़ते टाइम एंगल को कोई नॉर्मली हिला के उखाड़ ना सके, इसके लिए आपको नीचे भी बोल्ट मजबूती के लिए देना होता है। उस या तो आप बोल्ट दे सकते हैं या आप सीरिये का इतना लंबा तीन या चार इंच का मिनिमम जो है वो टुकड़ा दे सकते हैं, उसका भी कॉस्ट ऐड होगा, एक रुपये आप उसका कॉस्ट मान लीजिए। फिर एंगल्स के अंदर होल करवाने होते हैं, एंगल के अंदर, पत्ती के अंदर, उनका भी एक दो रुपया रनिंग फिट का आप मिनिमम जो है वो कॉस्ट मान के चलिए। और फिर आपकी रोडी डस्ट का खर्चा रह गया, ठीक है। ये सारे खर्चे जब आप मिलाते हैं तो लगभग छह फीट का खर्चा आपका 250 से प्लस चला जाता है रनिंग फिट के अंदर, अगर आप अच्छी क्वालिटी का स्ट्रक्चर लगाते हैं तो। खर्चा कम करने के लिए आप एंगल हल्के ले सकते हैं, ढाई इंची की जगह डेढ़ इंची एंगल ले सकते हैं, लेकिन अगर खर्चा कम करेंगे तो मजबूती से आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। ये सिंपल सा फंडा है, क्योंकि जो सस्ता होगा वो जरूरी नहीं है कि अच्छा हो, और जो अच्छा हो वो जरूरी नहीं कि सस्ता हो। मजबूत स्ट्रक्चर अगर आप एक बार में ही लगवाएंगे तो आपको कई सालों तक देखने की जरूरत नहीं होती। हल्का स्ट्रक्चर अगर आप लगा देंगे तो आपको हर पाँच सात साल में उसको चेंज करना पड़ेगा, जो बहुत ही हेक्टिक है और बेफालतू का खर्चा किसानों के लिए है। तो उसके बाद अगर मैं ढाई सौ रुपये रनिंग फिट भी अगर हम इसको एस्टिमेटेड मान के चलते हैं, ढाई सौ से तीन सौ के बीच की रेंज पड़ेगी इसकी, ढाई सौ रुपये आप एस्टिमेट मान के चलिए। एक एकड़ का अगर हम चारों साइड का मापते हैं और एक एकड़ के चारों तरफ का मिला के एक सौ अट्ठानवे बाई दो सौ बीस का हरियाणा में होता है, 836 फीट बनते हैं, लगभग दो से सवा दो लाख रुपए के करीबन जो है छह फीट हाइट का खर्चा उसमें पड़ जाता है। ये खर्चा मैं सिर्फ एस्टिमेट बता रहा हूं, एग्जैक्ट खर्चा तो लगाने वाले या फिर आप जब मटेरियल परचेज करने जाएंगे इसके आसपास में वेरी करेगा, दो हजार, दो चार हजार रुपए ऊपर भी हो सकता है, दो चार हजार रुपए नीचे भी हो सकता है। तो रनिंग फिट का खर्चा निकालने के बाद में आप कितनी भी आपकी खेत की लंबाई है, चारों साइड की जो है लंबाई चौड़ाई मापो और उस रनिंग फिट के खर्चे को गुना कर तो आपका पूरा खर्चा निकल जाएगा। अब हम बात करते हैं कांटा तार में रनिंग फिट के खर्चे की बात की। छह फीट हाइट में अगर हम कांटा तार लगाते हैं तो छह फीट हाइट में अगर हमें नील गाय और गायें रोकनी होती हैं तो बेसिकली हमें तारों का गैप एक फीट या उससे कम करना होता है। तो हम तारों को दस इंच पे लेके चलते हैं। छह फीट हाइट में बहत्तर इंच बनते हैं, सात तार हम सीधे ले लेते हैं। तार में भी क्वालिटी आती है। एंगल का खर्चा हमारा वही रहेगा, सेम एंगल्स हैं, तीन फीट जमीन में गड़े हैं, ढाई इंची एंगल्स हमने लिए थे जो लास्ट उसमें मतलब जो कैलकुलेशन की थी हमने, तो सेम पचहत्तर अस्सी रुपए के करीबन जो रनिंग फिट का उसका खर्चा पड़ा था वो हो गया। सात तार अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो टाटा के तार की जो बंडल के हिसाब से उसके अंदर भी कॉस्टिंग आती है, लगभग साढ़े तीन से चार रुपए रनिंग फिट, मतलब साढ़े तीन से चार हजार रुपए का बंडल आ जाता है अच्छी क्वालिटी का, जिसमें हजार फीट की आपको लेंथ मिलती है। तो साढ़े तीन से चार रुपए आपका तार का खर्चा हो गया। सात तार आपने लगाए हैं सीधे और दो तार क्रॉस में दिए तो नौ तार का हो गया। तो चार रुपए भी अगर आप मान के चलते हैं नॉर्मली नॉर्मली तो नौ चौके छत्तीस रुपए इसका खर्चा हो गया, अस्सी रुपए वो था लगभग आपका नौ तार का ये एक सौ सोलह, एक सौ बीस के आसपास जो खर्चा है वो रनिंग फिट में चला जाता है। उसके बाद में रोडी डस्ट का और लेबर का खर्चा बच जाता है। लेबर वाला पंद्रह बीस रुपए, बीस रुपए भी अगर आप मैक्सिमम मान के चलते हैं तो बीस रुपए ये हो गया और रोडी डस्ट का खर्चा हो गया। दस रुपए रनिंग फिट का रोडी डस्ट का खर्चा मान लीजिए, क्योंकि तीन फीट गहराई में ग्राउटिंग करना है, सीमेंट भी मिलेगी, मिक्सचर भी होगा, दस रुपये उसका मान लीजिए, बीस रुपये आप लेबर का मान लीजिए, लगभग ये तीस रुपये करीबन ये हो गया। तो ये लगभग डेढ़ सौ रुपये के करीबन ही आपका चला जाता है। उसके बाद में अगर आपको तार से बंधवाना है तो तार का खर्चा ऐड हो जाएगा, दो रुपया तीन रुपया जो भी रनिंग फिट का ऐड होगा। और अगर आपको नट बोल्ट पे लगवाना है तो आपके उतने ही नट बोल्ट लगेंगे जितने आपके तार लगे हैं। तो लगभग अगर मैं बात करूं तो तेरह से चौदह रुपए के करीबन की क्लिप और नट बोल्ट एक सेट का आता है। और अगर आप सात तार हैं तो सात सेट हो गए, तो लगभग सात से आठ रुपया रनिंग फिट आपकी उसकी कॉस्ट बढ़ जाती है। तो लगभग 150 से 160 रुपए रनिंग फिट में आप छह फीट हाइट का जो है वो तार का भी सेटअप बंधवा सकते हैं। और बाकी की जो ये कॉस्ट है ये वेरी करती रहती हैं, ये डिपेंड करता है मार्केट के रेट के ऊपर। तो अगर आप 160 रुपया भी मान के चलते हैं कटीले तार के मॉडल का, तो उसको जब आप मल्टीप्लाई करते हैं आप एक अच्छे स-, अ, मतलब कितना आपका खेत की लंबाई चौड़ाई बनती है। अब मान लो 100 फीट की लंबाई का मेरे को खर्चा निकालना है, एक फीट का खर्चा मेरे को पता चल गया 160 से 170 रुपए, तो 160 रुपए हमने मान लिया, 100 फीट की लंबाई है तो सोलह हजार रुपये खर्चा होगा। 1000 फीट की अपने खेत की लंबाई एक लाख साठ हजार रुपये खर्चा होगा। तो खर्चा निकालने के लिए आप पूरी कॉस्ट को रनिंग फिट में निकाल लो, उसके बाद में अपने खेत के बाहर की लंबाई चौड़ाई निकाल लो और उसको गुणा कर दो, आप अपने पूरे खेत का खर्चा निकाल सकते हो। उसके साथ में एक चीज जो बचती है वो है कॉर्नर के सपोर्टिंग एंगल्स और गेट। कॉर्नर के हर कोने के अंदर दो सपोर्टिंग एंगल लगेंगे। सपोर्टिंग एंगल अगर दो लगते हैं, एक खेत के अंदर चार कोने हो गए, एक गेट हो गया एक एकड़ के अंदर, तो दस सपोर्ट एंगल हो गए। वो ग्यारह सौ रुपए के करीबन थी एक सपोर्ट एंगल की कॉस्ट, दस सपोर्ट एंगल है तो लगभग ग्यारह हजार रुपए के करीबन की दस सपोर्टिंग एंगल हो गई है। एरिया अगर हमारा मान लो हजार फीट है, दस सपोर्ट एंगल है, तो हजार बाई में दस, ग्यारह हजार, लगभग ग्यारह रुपए रनिंग फिट की कॉस्ट सपोर्ट की ऐड हो जाती है। उसके बाद में सपोर्ट में वेल्डिंग भी होती है, उसका खर्चा बढ़ता है, सपोर्ट में भी ग्राउटिंग बोल्ट्स वगैरह, सीमेंट भी लगेगी, तो वो सारी चीजें कॉस्ट आपको ऐड करने के बाद में रनिंग फिट निकलेगा, उसी से जो आपका खर्चा है पूरे खेत का निकलता है।
उसके अलावा जो हमने कॉस्ट बताई, इसके अंदर ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस भी होते हैं कि आप कितनी दूरी पे करवा रहे हैं, लेबर का ट्रांसपोर्ट भी रहता है, आप मटेरियल जो परचेज करते हैं उसका ट्रांसपोर्ट भी होता है, फैब्रिकेशन भी होता है, क्योंकि कॉर्नर सपोर्ट, तो ये चुटपुट आइटम्स हैं जिनकी कॉस्टिंग हमारे लिए भी निकालना थोड़ा सा डिफिकल्ट रहता है। इनको भी अगर आप ऐड करेंगे तो जाले की कॉस्टिंग लगभग जो है ढाई सौ से तीन सौ रुपए तक चली जाती है रनिंग फिट के अंदर। तो अगर वही आप कटीले तार में जाएँगे तो कटीले तार में भी ये 160 से 190 200 रुपए तक चली जाती है। वो डिपेंड करता है कि कितनी दूरी पे आप करवा रहे हैं, क्योंकि कोई भी करने वाला होगा या फिर जो मटेरियल आप परचेज करेंगे उसके अंदर ट्रांसपोर्टेशन हमने आपने कहाँ से उठाया, कहाँ पे डाला, लेबर भी होता है चढ़ाने उतारने का, वो सारी चीजें आपको जो है वो कैलकुलेट करके चलनी पड़ेंगी। दो चार रुपए, दस रुपए, बीस रुपए वेरी कर सकता है। ये एग्जैक्ट कॉस्ट नहीं है, ये कॉस्ट निकालने का तरीका है कि आप एक एकड़ में खर्चे की कॉस्ट कैसे निकाल सकते हो। ये सिर्फ कैलकुलेशन करने का तरीका हमने आपको बताया है। तो इस कॉस्ट को आप मद्देनजर ना रखते हुए किसी के साथ में ये ना हो कि भाई उन्होंने इतना बताया था आप ये, तो हम ये चीजें नहीं चाहते हैं। जस्ट हमने कॉस्ट निकालने का आपको जो तरीका है वो शेयर किया है। एक एकड़ में अगर आप जाली लगवाते हैं छह फीट हाइट की, दो से दवा सवा दो लाख रुपए खर्चा आ जाता है। अच्छे स्ट्रक्चर का कटीले तार अगर आप लगवाते हैं तो लगभग आपका सेम डेढ़ लाख रुपए के करीबन का जो आपका खर्चा है वो आ जाता है। तो कटीले तार में अगर छोटे जानवरों का नुकसान नहीं है, लाइफ आपको बराबर मिलेगी, सेम क्वालिटी में सब कुछ बराबर मिलेगा, सिर्फ छोटे जानवरों से प्रोटेक्शन नहीं मिलेगी। तो जिन भाइयों के यहाँ पे सुअर कुत्तों का नुकसान नहीं है, जो बड़ी खेती करते हैं, तो वो कटीले तार की fencing करवा के अपना पैसा जो है वो बचा सकते हैं, क्योंकि स्ट्रक्चर तो एज इट इज लगा है, सिर्फ जाली की जगह कटीले तार है। तो दोस्तों ये एक वीडियो था जिसके अंदर आपको ये बताना था कि खर्चा कैसे निकाला जाता है, और हमने कोशिश की है कि हर एक पहलू को, हर एक चीज को जो है वो पूरा तरीके से बताया है, जिससे आपको भी समझना इजी रहा है। अगर फिर भी fencing से रिगार्डिंग आप कोई जानकारी चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में मैसेज छोड़ सकते हैं, हम बहुत जल्द उसके ऊपर वीडियो बना के आप लोगों की वो क्वेरीज भी क्लियर करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, जल्द मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के ऊपर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।